Hey Plantaholics, welcome back to my channel. Hope you're doing well. Friend, this video is all about a beautiful ornamental plant called CUPHEA HYSSOPIFOLIA, which is commonly called as Mexican Heather, false Heather and elfin herb. बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही क्यूट से इसमें flowers निकलते हैं। काफ़ी ज़्यादा एक अनयूजुअल प्लांट है, कॉमन प्लांट नहीं है, क्योंकि अगर आपको ऐसे छोटे-छोटे से flowers अपने प्लांट में देखने को मिले जो कि यूजुअल नहीं होते हैं, तो फ्रेंड्स इस प्लांट को आप ज़रूर लगाइए। तो आज का पूरा वीडियो इसी प्लांट की care पर है, तो इसलिए आप लोग प्लीज़ एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा इस प्लांट के बारे में जान लेते हैं। This plant is native to Mexico and Guatemala and the nature of this plant is perennial shrub. तो सालों साल आपके यहाँ बनी रहेगी, परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा देखने में लगता है। बस विंटर इसका डोमेंसी का पीरियड होता है, जो कि हार्श विंटर्स होते हैं, उसी में इसमें, अ, flowers नहीं आते हैं। अब फ्रेंड्स मैं आप बात कर लेती हूँ कि इसका जो, अ, फ्लावरिंग पीरियड होता है, तो फ्रेंड्स फ्लावरिंग पीरियड पूरा आपका सीज़न रहेगा, आपका बस विंटर छोड़ के बाकी टाइम मार्च से लेकर ये पूरा अभी तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। जब बहुत ज़्यादा कोल्ड हो जाएगा तभी इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। और अगर मैं flowers की बात करूं तो इस तरीके से एजेस पे इसमें flowers निकलते हैं, जैसे कि फ्रेंड्स आप देख रहे हो। और मैं कलर की बात करूं तो फ्रेंड्स इस तरीके का आपको पर्पल कलर इसमें मिल जाएगा, वाइट मिल जाएगा और लेवेंडर भी कलर मिल जाएगा। तो बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत से कलर्स में आपको मिलेगा। कलर्स भी थोड़े से अनयूजुअल हैं, जैसे कि पर्पल हो गया, लेवेंडर हो गया। वाइट तो फ्रेंड कॉमन होता है, लेकिन वाइट अगर आपको भी वाइट कलर बहुत ज़्यादा पसंद है, जैसे कि फ्रेंड मेरा भी पर्सनल फेवरेट है flowers में, तो फ्रेंड्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ये प्लांट ब्यूटीफुल, अ, सा रहेगा, आपको garden में बहुत ही अच्छे से ब्यूटी को भी इन्हेंस करेगा। तो फ्रेंड्स इस प्लांट को आप ज़रूर लगाइए। अब हम बात कर लेते हैं इस प्लांट की care की। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सनलाइट की। तो सनलाइट को लेकर फ्रेंड्स आपको इसे मॉर्निंग की सनलाइट वाले एरिया में रखना है, फुल डे सनलाइट में मत रखिएगा, नहीं तो इसकी जो पत्तियां होंगी वो पीली होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखिए। फाइव टू सिक्स आवर्स की इसको अगर अच्छी सी इनडायरेक्ट जो सनलाइट होती है फिल्टर्ड वो मिले तो वो फ्रेंड्स इस प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है। और इसकी जो लश ग्रीन ग्रोथ आप देख रहे हैं उसके लिए भी बहुत अच्छा। आपको इसकी पत्तियां बहुत ही अच्छी सी ग्लॉसी सी ग्रीन कलर की देखने को मिलेंगी। तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा। अब दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं वाटरिंग को लेके, तो मॉडरेट वाटरिंग करना है। और एक बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा, जब सॉइल, अ, की जो अपर लेयर होती है सूखे तब आप पानी डालिए। दूसरी चीज़ जो मैं हर बार बोलती हूँ आप लोगों को, जब भी आपके किसी भी प्लांट पे, सिर्फ इसी प्लांट की बात नहीं हो रही, अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग होना शुरू हो गई है तो उस समय रेगुलरली वाटरिंग करिए, क्योंकि प्लांट को एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, वाटर के फॉर्म में से एनर्जी मिलती है, तभी वो इतनी ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल से flowers आपको देता है। आपको शौक बिल्कुल भी अपने प्लांट को नहीं देना है पानी कम डालकर, तो ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और जब फ्लावरिंग ना हो रही हो स्पेशली विंटर्स के टाइम पे, तब आप पानी कम डालिए और सॉइल को चेक करके डालिए।
अब हम बात कर लेते हैं इसकी आपको सॉइल कैसे बनानी है। अगर आप न्यू प्लांट लेकर आते हो तो वेल ड्रेन सॉइल बनाइए, अनलाइक अदर प्लांट, सभी प्लांट्स को वेल ड्रेन सॉइल पसंद होती है, तो वैसा ही इस प्लांट के साथ भी है। तो 50% उसके लिए आप garden सॉइल ले लीजिए, 20% आप गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप ले लीजिए, 20% आपको सैंड लेनी है और 10% आपको नीम खली लेना है। ये बहुत अच्छा सा इसका पॉटिंग मिक्सचर बन जाएगा, उसी में आप अपने इस प्लांट को लगा दीजिए। फ्रेंड्स, ये मेरा रिसेंट का बाय किया हुआ प्लांट है। जब मैंने लिया तो, तो इसकी पत्तियां थोड़ी पीली थी। आप जाकर मे बी नर्सरी में कई बार वो लोग बहुत ज़्यादा ओपन उसमें रख देते हैं तो इस वजह से होगा। चूँकि ये प्लांट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा सा लग रहा था इस वजह से मैंने इसको बाय कर लिया और मुझे बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल रेट पे मिल गया था। विद पॉट ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ का पड़ा था। और फ्रेंड्स, इसके साथ साथ आपको एक काम और करना है, जब भी इनके जो flowers होंगी जब वो स्पेंड हो जाएं तो उनको भी आप ज़रूर हटा दीजिए। इसको हटाने से ये फ़ायदा होगा कि ये थोड़ा सा इंकरेज करेगा मोर फ्लावरिंग को और आपका जो प्लांट होगा वो भी नीट एंड क्लीन लगेगा। तो इस चीज़ को भी आप ज़रूर कर लीजिएगा। फर्टिलाइज़र के तौर पर आप इसमें गोबर की खाद दे दीजिए या फिर आप वर्मी कंपोस्ट दीजिए। फॉस्फोरस रिच आपको फर्टिलाइज़र देना है। आप बनाना पील लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हो। दाल चावल का जो पानी होता है उसको आप एज अ फर्टिलाइज़र के तौर पे दे सकते हो। जो रॉ फॉर्म में आप जब धुलते हो तो वो भी आप इसको दे सकते हो। बहुत ज़्यादा आप फर्टिलाइज़र्स को लेकर परेशान मत होइएगा। बस अगर आप गोबर की खाद एज आप जब सॉइल मिक्सचर बनाते हैं आपने तब दे दिया, साल में आप इसे दो बार अच्छे से फर्टिलाइज़ कर दोगे वो बहुत है, इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है। और अगर आप अदर plants में लिक्विड फर्टिलाइज़र डालते हो तो इसमें भी अगर आप डाल देते हो मंथ में एक बार, बस मोर देन इनफ है, इससे ज़्यादा आपको इसके लिए नहीं। अगर नहीं भी हो पा रहा तब भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, साल में दो बार आप इसे अच्छे से फर्टिलाइज़ कर दीजिए। अब हम बात कर लेते हैं प्रोपोगेशन की। तो फ्रेंड्स, कटिंग के थ्रू बहुत ही आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है, सीड्स के थ्रू हो जाता है, बेबी plants के भी थ्रू हो जाता है। और ये जो फ्रेंड्स आपको मैं एजेस दिखा रही हूँ, ये देखिए इसमें अभी भी न्यू न्यू बर्ड्स निकल रही हैं, तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा ये प्लांट देखने में लगता है। और प्रूनिंग आपको तभी करनी है जब आपके प्लांट में, और विंटर्स में बिल्कुल मत करिएगा, ऐसा नहीं कि flowers विंटर्स में नहीं आते तो आपने तब प्रूनिंग कर दी, क्योंकि डोरमेंसी के पीरियड में हमें ये सब काम नहीं करना होता है। प्रूनिंग आप तब करिए जैसे एक लॉट होता है flowers का जब निकलता है तो फिर वो ख़त्म हो जाते हैं, तो फिर आपको लगता है कि अब आपके प्लांट में flowers नहीं हैं, न्यू बर्ड फिर से आ जाएगी दस पंद्रह दिन के बाद। तो फ्रेंड उस समय आप कर दीजिए जब flowers ना हो, और जो इसका ग्रोइंग पीरियड है जो कि अभी का है, जब flowers एक बार शेड हो जाते हैं तो दूसरे लॉट के निकलने से पहले आप इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग कर दीजिए, या फिर जैसा भी आपको शेप देना हो वो आप कर सकते हो। इसके साथ साथ फ्रेंड आपको एक काम और बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है करना, जो कि है मंथली आपको इससे बहुत अच्छे से फ्रेंड नीम ऑयल स्प्रे करना, अगर आप पंद्रह दिन में नहीं कर पा रहे हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ इंसेक्ट हो गए या किसी भी तरीके का पेस्ट का अटैक आपके प्लांट में एक एज अ प्रिकॉशनरी आप डाल सकते हो। वैसे इसके प्लांट में होता नहीं है, इतना ज़्यादा कॉमन नहीं है। कभी कभी आपको ऐसे दिखेगा पत्तियाँ थोड़ी सी पीली हो गई हैं या थोड़ा सा आपको ऐसे स्पॉट टाइप का दिख सकता है, तो उससे बचने के लिए फ्रेंड्स आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करिएगा। पत्तियाँ पीली होने का एक बार रीज़न ये भी हो सकता है, कई बार फंगस भी लग सकता है, तो कोई भी एज आप प्रिकॉशन के तौर पे डालिए। जैसे आप हर प्लांट पे डालते हो वैसे इस प्लांट पे भी डाल सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही एक बुशी प्लांट होता है और बहुत ज़्यादा देखने में भी खूबसूरत सा लगता है। तो आप ये काम ज़रूर करिएगा। पंद्रह दिन में एक बार कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फ्रेंड सेफ साइड आप मंथ में एक बार ज़रूर कर लीजिए। इसके साथ साथ आपको एक काम और भी जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी करना है वो है वीकली गुड़ाई, जो कि मैं हर बार कहती हूँ। अगर आपको इतनी ब्यूटीफुल से flowers अपने प्लांट से चाहिए तो आपको वीकली गुड़ाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है करना। उसके कई सारे फ़ायदे होते हैं। कई बार आपसे पानी अगर ज़्यादा गिर गया या बारिश का टाइम होता है, बारिश में पानी बरसता ही है, तो उसको आप जब गुड़ाई करते हो तो जो एक्सेस वाटर होता है वो इवेपोरेट हो जाता है और आपका जो प्लांट रहेगा वो हेल्दी बना रहेगा। जब उसमें उसकी रूट्स में जो ऑक्सीजन का पैसेज बहुत अच्छे से होगा, बहुत ज़्यादा सॉइल सख्त नहीं होगी, आप जब उसकी गुड़ाई करोगे तो एक तरीके से आपका प्लांट जो होगा वो ना सिर्फ हेल्दी देखने में लगेगा बल्कि फ्रेंड्स आपको बहुत सारे flowers देगा। और जो ये रूट रॉट की प्रॉब्लम आती है कभी-कभार plants में, जब आप उसका ड्रेनेज होल नहीं चेक करते हो या फिर आप इसकी गुड़ाई नहीं टाइमली करते हो, तो उससे भी आपका प्लांट आप छोड़ देते हो, बस पानी डालते रहते हो, तो वो भी एक चीज़ जो होगी आपकी बच सकते हो, आप अपने प्लांट को इस चीज़ से बचा सकते हो। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स ये पॉलिनेटर्स को बहुत अच्छे से अट्रैक्ट करता है garden में। बीज हो गया, बटरफ्लाइज हो गया, हमिंग बर्ड आपके garden में आएंगे तो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल आपका garden देखने में लगेगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.